तेज गेन बास को लाया जाए साथ गेन बाजी करनी होगी यहाँ पुटा के केल दिया है शांदार बल्ले बाजी और ये छे रन चलिए देखते हैं कि अगली गेश्ट पिछले कुछ मैचों से बहुत बार पॉइंट की दिशा में खेल के आउट हुए हैं ये इसलिए अब पॉइंट पे फेल्डर माजूद बहुत बार पॉइंट की दिशा में खेलके आउट हुए हैं ये इसलिए अब पॉइंट पे फेल्डर माजूद उटा के खेल दिया है गाप में गयी और ये बहतरी कि विल्डिंग में परिवर्तन ऐसे फॉर्म में खेल रहे हैं यहां जैसे अंग्रेजी में कहते हैं फॉर्म फिस लाइफ वाह क्या बात है जो मदद इस गेंदबास को इस शोर से मिली है जायज है कि यह उनका फेवरेट एंड होगा वाल सीदा फिल्डर के हाथ में तो यह रन नहीं इनकी दीमी गति की गेंद से तो बचके ही रहेगा वरना आज के लिए आपकी पारी यहीं समाप सो सकती है सीदा फिल्डर के हाथ में कोई रन नहीं कप्तान की आज जितनी तारीफ करो कम होगी बहुत ही अच्छे फिल्ड प्लेसमेंट्स लगाए हैं आज यहां कि अच्छे सब्सक्राइए वहां बाल सीदा फिल्डर के हाथ में लाइन और लेक्ट मापने में तो एक सेकेंड नहीं लगाते यह बहुत ही बढ़िया सिक्स बहुत ही सरल शॉट था यह बल्लेबास का गेंड की रफ्तार का फूरा उप्योग करते हुए गेंड को पहुचा दिया है बाउंडरी लाइन के उस पार इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूच-बूच और नियंतरन के साथ गेंड़ बाजी करनी होगी यहां पिल्पिल चक्मा खागें वहां रड़े बढ़ानी की खोशिश की गेम की दिशा को थोड़ा समझ के खेलना होगा यहां पूरी तरह मिस्किया वहां इस आप नियुक्ष के खागें मैं आपको खुश किसमत संजें जो पेप्रीस भीक करें वहां सीधा फील्ड के हाथ में तो यह रण नहीं आप जिए प्रफ प्रफ आप यहां सुमत्यला वहां पहद ही बहुत ही एरील कप्तानी यहां सीधा फील्डर के हाथ में कोई रन नहीं जो मदद इस गेंबास को इस शोर से मिली है जायज है कि ये उनका फेवरिट एंड होगा पत्रिस मत रहे हैं वहाँ पॉल सीधा फील्डर के हाथ बहुती अक्रामक फील्ड लगा रखी है विकेट की तलाश में ये एक बहुती अच्छी रन नीटी हो सकती है ओ ऐसा लगता है गेंब को देखा ही नहीं वहाँ और दूसरे शोर पे भी तेज गेंबास को ही लाया जा रहा है ओ बहुती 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 बहुतरीन कफ्तानी यहां इसे कहते हैं होमवर्क करके आना बल्ले बास को देखते हुए कवर्स पे फिल्डर लगा दिया है बहतरी इन शॉट गेन सीमा रेखा के बाहर और चार रण फिल्डिंग में परिवर्थन ये एक ऐसे बल्ले बास हैं जो ग्राउंड के किसी भी कोने में मार सकते हैं चलिए देखते हैं अगली गेन कहा मारेगे बहतरीन टाइमिंग शटीक प्लेस्मेंट और चार रण के पूरे हगदार दर्शक इनके दीवाने हैं और क्यों नहों इतना खुल के खेलते हैं मनों हर बॉल पे चका मार देंगे और कोई नुक्सान नहीं जो मदद इस गेनबास को इस शोर से मिली है जायज है कि यह उनका फेवरिट एंड होगा अगर इसी तरह मारते रहे तो बॉल चेंज करने की नौवत आ जाएगी बहुत ही खुबसूरत बाउंडरी इनके तो बल्ले से सिर्फ चौके और छक्के ही जा रहे हैं चलिए देखते हैं अगली गेन कहां मारेंगे उठा के खेल दिया है गैप में गई और यह बैतरीन चौका बहुत ही बड़िया टाइमिंग और शॉट सेलेक्शन का प्रदर्शन कर रहे हैं यहां लेकिन थोड़ा समल के ले में है बड़ी पारी खेलने का पूरा मौका है तहीं उसे गवा ना बढ़े और दूसरे शोर पे भी तेज गेंदबास को ही लाया जा रहा है इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूच बूच और नियंतरण के साथ गेंदबाजी करनी होगी यहां बढ़िया टाइमिंग एक रंग असानी से पुरी किया सकती है और बल्ले बाज दो रंग का कॉल देते हुए बहुत ही बढ़िया पिकप इंधरो बल्ले बाजो को एक एक्स्ट्रा रंग देने से रोप दिया हुए चार रंग बहतरीन टाइमिंग का प्रदर्शन यहां कि एक बार मारा है क्या वो दोबारा मार पाएंगे उठा के खेल दिया है गैप में गई और यह बहतरीन चौका चार शेर बहुत ही पड़िया साजेदारी कि इन बाजो को विकेट लेना ही होगा अगर इस मैच में बरकरा रहना चाहते हैं ऐसे फॉर्म में खेल रहे है यहां जैसे अंग्रेजी में कहते हैं फॉर्म उफ इस लाइफ वाह क्या बात है खेलने की कोशिश अब पुरी तरा जो बिल्कुल भी जरूरत नहीं थी यहां यह शोट खेलने की लगना है अपनी अब्रत अखों बैठे पुंदा शोट केदबास की कोई गलती नहीं मगर फिर भी चार रन एक बड़ा शोट तो ओर का लगा चुके हैं लेकिन अब उन्हें इस पारी को एक लंबी पारी में तब्दिल करने की कोशिश करने होगी वाल सीथा फिल्टर के हाथ में तो यह रन नहीं जिस तरह की शॉट पिच बॉलिंग के लिए जाने जाते हैं यह गेंदबास अक्सर बल्ले बास बैक फुट पे ही खेलने की कोशिश में अपनी विकेट गवा देते हैं उठा के खेल दिया है गैप में गई और यह बहतरीन चौका फिल्डिंग में परिवर्तन चलिए देखते हैं कि अगली के इन स्टेडम के कौन से हिस्से में जा गिरेगी करने में ना काम पूर तरह मस्किया निराश लग रहे हैं वहां मेरी माने तो अपने आपको खुश किसमत समझे जो अब फ्रीज पे ही खड़े है पिल्कुल चक्त्मा खा गये वहां रड़े पड़ावी की पोशिश निराश लग रहे हैं मेरी माने तो अब में आपको खुश किसमत समझे जो पे कुश किस पे ही खड़े है सीधा फील्डर के हाथ में कोई रन भी है ओ बहुत ही बेहतरीन कप्तानी यहां इसे कहते हैं होम वर्क करके आना बल्ले बास को देखते हुए कवर्स पे फील्डर लगा दिया थे किसमत रहे हैं वहां बॉल सीधा फील्डर के हाथ में और दूसरे चोड़ पे भी तेज गेंदबास को ही लाया जा रहा है पावर प्ले की समाप्ती और अब फील्डिंग टीम दो से अधिक फील्डर्स को सर्कल के बाहर रख सकते हैं कि बहुत ही बढ़िया फील्डिंग ऐसी फील्डिंग से टीम का आत्मबल बढ़ता रहेगा और ये शॉट बस एक नहीं रिकाल पाए पावर प्ले समाप्त होने के बाद अप्पील्ड तो खुल चुकी है अब इन्हें सिंगल्स और डबल्स की मदद से एक लंबी साजेदारी की कोशिश करनी चाहिए चुरा लिया है एक रण बड़ी आरण इन बिट्वीन देटेश बहुत ही कॉंफिडेंट अपील यहां बॉलर की और अंपायर नॉट आउट देते हुए इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूजबूच और नियंत रण के साथ गेंबाजी कभी होगी यहां चुर करती हुई चेरण सुनेहरे फॉर्म में है यह आजकल आपने अगर एक गल्ती कर दी तो यह उसका पूरा फाइदा उठाएंगे ऐसे फॉर्म में खेल रहे हैं जैसे अंग्रेजी में कहते हैं फॉर्म फिस लाइफ वाह क्या बात है यह अज़ारान टेजी से लेते हुए बहुती पड़िया फिल्डिंग ऐसी फिल्डिंग से टीम का आत्मबल बढ़ता रहेगा लाजवाब शौर्ट एक फल्वे लगा कि गेंबले से लगी और अज़ाब शॉट चुर्ण और दूसरे ही पल में बाउंडरी के उस पार चार रण पोलिंग में परिवर्दन स्पिनर से विकेट लेने की कोशिश होगी यहां पिछले कुछ मैचों से बहुत बार पॉइंट की दिशा में खेल के आउट हुए हैं यह इसलिए अब पॉइंट में फिल्डर मौजूद क्या आप में खेल गया है दो रंग की कोशिश होगी यहां बहुत ही बड़ी आपको यहीं का प्रतरशन जिस तरह आज कल स्पिनर की दुलाई करते हैं यह क्या लगता है आपको कितने चक्के मारेंगे इस ओवर में अमपार का इशारा वाइट पॉल बहुत है वह थी अच्ची थाल में तोनों बल्ले वाशों के बीच में बड़ी आराणी में देवेट्स एज और कैच ये तो ऐसा था कि आस्मान से गिरे और खजूर प्याटके निराश होकर पैवलिन दितरफ लाटते हुए बल्लेवाज अपनी पहली गेंची तयारी करते हुए हुआ कि खेंदिया है गाफ में और ये एक राट कि खेंदिया है गाफ में और ये एक राट बिल्कुल भी जरूरत नहीं थी यहां ये शॉट खेंदे की लगता है अपनी एक अग्रद अखो बैठे नर्जाकत से खेंदिया है सिंगल के लिए इन दोनों की आज इतनी पहंतरीन रणिंग बिट्वीन द विकेट्स रही है कि मानू ऐसा लगता है कि कोई इने नहीं रोख सकता एक एक एक्स्टा रण चुराने सब्सक्राइब के लिए और यह शॉट पस एक रही निकालता है बहुत ही कॉन्फिडेंट अपील यहां बॉलर की और अमपायर नॉटाइब देते हुए इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूच-बूच और नियंत रण के साथ गेंदबाजी करनी होगी यहां चुरा लिया है एक रण बड़ी आरन इंडिवीन डरिकेट बहुत ही कॉन्फिडेंट अपील यहां बॉलर की और अमपायर लगाया है कप्तान ने अब अब बहुत ही बड़ा सिक्स मालों कह रहे थे जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं यह एक ऐसे बल्ले बाज हैं जो ग्राउंड के किसी भी कोने में मार सकते हैं चलिए देखते हैं अगली गेन कहां मारेंगे बॉल हवा से बाते करती हुई सीरा बाउंडरी लाइंग के पार छे रण दर्शक इनके दीवाने हैं और क्यों नहों इतना खुल के खेलते हैं मानों हर बॉल पे छका मार देंगे डीप एक्स्ट्रा कवर पे फील्डर मौजूद खेलने की कोशिश आप पूरी तरा चूँए अपने आपको थोड़ा वाक्त देते हुए समल कर खेलना होगा इने अपने करने में नाकाम पूरी तरा मस्किया निराश लग रहे है वहां मेरी माने तो अब मैं आपको खुश किसमत समझें जो अब फ्रीज पे ही खड़े हैं जो रंग काल भाटी बड़ी आपक अपने थो पल्ले बाजो को एक एक्स्टार राइंजने से रोप दिया अज़ इस प्रेटा के खेल दिया है क्यापने गई और यह बहतरीन चौका बहुत ही अच्छा अर्द्रशतक काफी दिनों से यह फॉम में नहीं चल रहे थे पर आज यह बहुत अच्छा महसूस कर रहे होंगे इनके तो बल्ले से सिर्फ चौके और छक्के ही जा रहे हैं चलिए देखते हैं अगली गेंट कहां मारेंगे जो मदद इस गेंबास को इस शोर से मिली है जायज है कि यह उनका फेवरिट एंड होगा और बैतरीन टाइमिंग और गेंब फीमा रखा के पार चार रण और दूसरे शोर पे भी देज गेंद बास को ही लाया जा रहा है इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूचबूच और नियंत रण के साथ गेंद बाजी करनी होगी यहां पहला रण तेजी से दोड़ते हुए दूसरे रण की कोशिश होंच यह यहां भरती बड़िया पिकपन द्रोव बल्ले बाजो को एक एक्स्ट्रा रण देने से रोप दिया बड़िया टाइमिंग एक रण असानी से पुरी किये जा सकती है और बल्ले बाज दो रण का कॉल देते हुए इसे कहते हैं होमवर्क करके आना बल्ले बाज को देखते हुए कवर्स पे फिल्डर लगा दिया है बहुत ही अच्छी थाल मेल दोनों बल्ले बाजो के बीच में बड़ी आरानी हुट विदा केट्स इन दोनों की आज इतनी पहतरीन रणिंग बिट्विंट विकेट्स रही है कि मानू ऐसा लगता है कि कोई इन्हें नहीं रोख सकता एक एक्स्टा रण चुडाने से हुआ है कि यह के दिया है क्याप में और यह एक्रा अब पचले कुछ माचों में